हेलो दोस्त, कैसे हैं आप? सफलता तो तय है। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज क्या पढ़ते हैं दोस्त हम लोग? motion. क्या पढ़ते हैं? motion. इसको क्या बोलते हैं? गति। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? गति। गति क्या होती है? आप जो स्कूटर चलाते हैं, आप जो साइकिल चलाते हैं, आप जो बाइक चलाते हैं, मतलब आप जो भी चलाते हैं, किस motion से चलाते हैं, किस दिशा में चलाते हैं, उसको बोलते हैं motion. जैसे ये मैं पेन चला दिया, ये मैंने मार्कर चला दिया इसको, तो इसको क्या बोलोगे आप? motion. ये इनका भाई साहब का ये जो मार्कर है ना, ये क्या कर रहा है? motion कर रहा है। और अब ये क्या कर रहा है? अब ये रुका हुआ है। ये मैं क्या कर रहा हूँ? motion कर रहा हूँ। आप किसी के चांटा मारे वो क्या है? motion है। कोई आपके चांटा मारे वो क्या है? motion है। motion क्या होता है एक्चुअली? एक जगह से दूसरी जगह पे जाना, ये motion है। ठीक है, हम्म, अब समझ लेते हैं motion को। ये हो गई गति। ठीक है, गति को हम कैसे समझेंगे? गति एक्चुअली में ना, ये एक पॉइंट हुआ और एक ये पॉइंट हुआ। मान लेते हैं ये आपका घर हुआ और ये क्या हुआ? बाज़ार। ये क्या हुआ? बाज़ार। तो आपको सामान जब लेना होगा तो बाज़ार जाओगे, तो अपने घर से, जो अपने घर से आप बाज़ार तक गए ना, इसको क्या बोलते हैं? motion. क्या बोलते हैं? गति। इस चीज़ को क्या बोलेंगे? motion. क्यों? क्योंकि आपने यहाँ से यहाँ जाने में कुछ एफर्ट लगाया, कुछ मेहनत करी, कुछ चेंजेस करे, इसको क्या बोलते हैं? motion. समझ में आया motion? हाँ, इसको बोलते हैं गति। ठीक है, हाँ, ये अब इसमें कई टाइप्स हैं कि भाई आप किधर जा रहे हैं। motion तो कई प्रकार का होगा। एक motion होता है सीधा जाना, एक motion होता है सीधा जाना, एक motion होता है टेढ़ा जाना, एक motion होता है ऊपर जाना, एक motion होता है ऊपर जाना, एक motion होता है नीचे जाना, और एक motion होता है कहीं नहीं जाना। कहीं नहीं जाना कोई motion नहीं। ये सारे सीधा जाना, टेढ़ा जाना, ऊपर जाना, नीचे जाना, बैठ जाना, ये क्या है? motion है। समझ में आई बात? हाँ। अब, अब देखते हैं, ये भी कई प्रकार के होते हैं।
मान के चलो आपको सामने जाना है तो आप यहाँ से यहाँ तक गए, motion, ये क्या है? motion. आप यहाँ से यहाँ तक गए, किसी का अपने खींच के चाट लगाया, क्या है? motion. क्यों? क्योंकि उसका हाथ यहाँ था, आपका गाल यहाँ था, चटाक से मारा, इधर मारा, गाल इधर लाल हो गया, यह क्या है? motion. अब इसमें एनर्जी का भी motion होता है, जैसे आपके यहाँ चटाक से लगेगा ये लाल हो जाएगा, क्यों? क्योंकि एनर्जी motion होता है। कभी ना ये प्रैक्टिकल करना घर पे, घर पे कभी कोई गलती करना, ऐसे कहोगे पापा मुझे motion की डेफिनेशन पता करना है, तो घर पे नहीं पता होगा। आप कुछ गलती करना, कोई ग्लास तोड़ देना या कुछ फोड़ देना, तो आप एक, एक चाटा होगा आपके गाल पे, motion होगा, आप तब यहाँ से जाना, हाँ आप ये motion हुआ। अगर यहाँ से ना समझ में आए तो यहाँ आ जाए तो ठीक है। समझते हैं motion को। ये हुआ motion, किस डायरेक्शन में? सीधे जा रहे हैं, ये कौन सा motion? सीधा motion. ये कौन सा motion? नीचे जा रहे motion. ये कौन सा motion? ऊपर motion. और ये, ये जो आज की जनरेशन कर रही है, बाइक ले लेके पीछे पीछे वाला motion, लोगों के पीछे जाती है, समझ गए हो किसके पीछे जाते हैं। तो ये motion हमें नहीं करना है, हमें इन से कोई motion करना है जो काम के हैं, बिना काम का है ये नहीं करना है, ठीक है। motion समझे? ठीक। अब इसमें हम लोग समझ लेते हैं, एक चीज़ आती है कि गति बोले तो डिस्टेंस, एक आती है गति। गति मतलब डिस्टेंस, क्या इसको बोलते हैं? डिस्टेंस एक हो गई। डिस्टेंस का मतलब होता है दूरी। अब हम लोग दूरी और गति में अंतर समझेंगे। हम लोग काहे में अंतर समझेंगे? गति और दूरी दोनों में अंतर समझना है। समझो, गति वो होती है और दूरी क्या होती है। देखो, ये यहाँ से जो यहाँ का पॉइंट है, ये पॉइंट ये वाला, इस पॉइंट के लिए क्या है? एक डिस्टेंस है, एक दूरी है। जैसे जहाँ से आप पढ़ रहे हैं, जहाँ से मैं पढ़ा रहा हूँ, ये क्या है आपका? एक डिस्टेंस है, एक दूरी है। लेकिन आप अगर, आप अगर हम तक आएंगे, आप अगर हमसे मिलने आएंगे या मैं आपसे मिलने जाऊंगा, वो क्या होगा? वो motion होगा। जैसे कि आप यहाँ पे हैं, अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहे हैं फ़ोन पे, वो यहाँ पे लेटी चुप से बात कर रही मम्मी पापा से, तो ये क्या हुआ? ये डिस्टेंस है। लेकिन जब आप मिलने जाते हैं और आप पे मार पड़ती है तो वो क्या हुई? motion. वो क्या हुई? motion. इसको बोलते हैं motion और इसको गति। आप समझ गए होंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, अगर आप लोग ये समझ गए हैं तो आगे देखते हैं।
इसकी दो क्वांटिटी होती हैं, एक होती है वेक्टर क्वांटिटी, एक होती है स्केलर क्वांटिटी। समझ में आई बात? हाँ, तो ये तो हुआ motion. अच्छा, अब motion कई प्रकार का होता है। देखो, एक होता है हवा में motion, क्या होता है? वायु गति। एक होती है हवा में motion करना। हवा में motion मीन्स, हवा में motion का मतलब ये हुआ कि जैसे कि जो वेव होते हैं, जो तरंगे होती हैं, वे हवा में motion करती हैं, आपको दिखेंगी नहीं, हवा में motion करेंगी। सपोज करेंगे आप, जैसे फ़ोन पे आप बात करते हैं तो जो रेडिएशन होता है आपके फ़ोन का, वो दूसरे के फ़ोन से कनेक्ट हो जाता है। फिर आप वहाँ क्या करते हैं, बातें करते हैं। क्यों? क्योंकि वो हवा में motion कर रही है। ऐसा नहीं होगा कि आप किसी से फ़ोन में बात कर रहे हैं और आप फ़ोन जाके वहाँ से उनसे पूछ के आता है क्या हाल है, फिर वो वहाँ आता है पूछते हैं हाँ मैं सही हूँ, ऐसा तो नहीं। आप पूछते हैं हेलो, वो कहता है हेलो। तो इसलिए क्या हुआ, motion एक होता है तरंग में, गति में, वायु में motion. एक होता है मेरा जो सिंपली दिख रहा है कि भाई मैं जा रहा हूँ, देखो मैं हाथ हिला रहा हूँ, ये motion है। आप साइकिल चला रहे हैं, motion है। आप झापड़ मार रहे हैं, motion है। ये सारे motion हैं, ये सारे motion हैं। एक होता है इमोशन। इमोशन क्या होता है? Motion का उल्टा। इमोशन लोगों पे होगा, motion फिजिकली होगा। इसलिए इसको काहे में बोलते हैं, फिजिक्स में आता है। क्यों? क्योंकि ये motion है, ये गति है, एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाना ये motion है। आप एग्ज़ाम देने जब किसी वहाँ जाते हैं एग्ज़ाम हॉल में, तो क्या होता है, motion. लेकिन वो जहाँ है एग्ज़ाम सेंटर और जहाँ आप हैं, इसको क्या बोलते हैं, डिस्टेंस। ठीक है, हाँ, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, फिर जब आपके हाथ में लेटर आ जाएगा, तो वो आपकी motion वाली गति क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। तब आपको रेस्ट मिलेगा, तब आप फ्रेश हो जाएंगे। समझ गए motion? हाँ, ये है motion. और एक होता है स्पीड, समझ लेते हैं स्पीड क्या है। स्पीड देखो, स्पीड बोले तो कितनी स्पीड में कोई भाग रहा, खुर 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 खुर, गाड़ी नहीं चलाते हैं, खुर खुर खुर, ये उसकी स्पीड है। चलो स्पीड ये समझ गए, motion ये समझ गए। स्पीड का मतलब ये होता है कि कितनी तेज़, कितनी तेज़, मतलब डिस्टेंस तो होगी, जाहिर सी बात डिस्टेंस पे ही हम स्पीड खींचेंगे। स्कूटी का जब या स्कूटर का हम स्पीड खींचते हैं कब, जब डिस्टेंस होता है। और स्पीड ये हो गई, ठीक। गति मतलब चाल। अच्छा, चाल कई प्रकार की होती है। अब चाल देख लेते हैं क्या है, क्या देख लेते हैं, चाल। कौन सी चाल है? जब ये कहीं नहीं कहते कि यार भाई आ, कोई हमने वो सामान खरीदा उसमें चाल आ गई। चाल का मतलब वो ढिल ढिल हो गया। क्या हो गया? ढिल ढिल हो गया, वो ढीला हो गया, उसको क्या बोलते हैं, चाल। जैसे कोई पैदल जा रहा है, कोई पैदल जा रहा है, ये भी उसकी क्या है, चाल है कि भाई पैदल जा रहा। कोई कार से जा रहा है, ये भी क्या इसकी है, चाल है। इसमें स्पीड अलग है, डिस्टेंस अलग है, कहाँ जा रहे हैं वो भी पता नहीं है, समझते हैं लेकिन फ़िलहाल हम। एक कार हुआ, एक बाइक हुई, बाइक में भी चाल आती है। एक क्या हुई हमारी प्लेन, एक क्या हुई प्लेन, इसमें कौन से जाते हैं, उड़ के जाते हैं, लेकिन वो भी एक चाल है, एक स्पीड से, एक गति करते हुए एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाने को क्या बोलते हैं, चाल बोलते हैं। समझ में आ गई? हम्म, तो यही चाल है और यही motion है, यही गति है, यही डिस्टेंस है, यही दूरी है। समझ में आई? तो ये क्लियर होना चाहिए, इतना आप लोग नोट कर लो, क्लियर कर लो, फिर कल आगे बढ़ते हैं इसका अगला चैप्टर। Okay okay.